महराष्टर की राजधानी मुंबई में तेंदुवे के आतंक से लोग दहशत में हैं मुंबई की आरे कालोनी में दीपा बली की रात एक 16 महिने की बच्ची को तेंदुवे ने हमले में मार दिया है ये बच्ची अपनी मा के साथ मंदर जा रही थी इसी दोरान जंगल में घंटों से घात लगाए बैठे भूखे तेंदुवे ने उस पर जपटा मार दिया है बच्ची का नाम इतिका अखलेश बताया जा रहा है तेंदुवे ने जब बच्ची पर हमला किया तो लोगों ने चीख पुकार करने शुरू कर दी जिसके चलते तेंदुवे बहाँ से भाग निकला लेकिन बच्ची बुरी तरीकिश्वे घायल हो चुकी है जिसे आनन फारन में सिबन हिल्स होस्पिटल में भरती करवाया है लेकिन बच्ची ने राष्टे में ही दम तोड़ दिया बच्ची अपने परिवार के साथ आरे कालोनी के यूनिट नंबर 15 पर रहती है तेंदुवे के इस हमले में बच्ची की गर्दन कई गंभीर चोटे आई हैं जिसके चलते उसने मौकिपर ही दम तोड़ दिया है बतादे की आरे कालोनी संजय गांधी राष्टे उद्यान के पास हरित पटी है और तेंदुवे का आरे कालोनी में आना जाना कोई आम बात नहीं है इस से पहले भी 4 अक्टुबर को एक 4 साल की बच्चे पर तेंदुवे ने आत्म घाती हमला कर दिया था हलाकि बच्चा तेंदुवे के हमले से बच गया था